हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं कि आप सब अच्छे ही होंगे। तो चलिए गाइस, आज के हम अपनी वीडियो शुरू करते हैं। आज का हमारा वीडियो का टॉपिक होने वाला है Injection, मोस्ट कॉमन यूज़ होने वाले Injection, जो सबसे ज़्यादा Injections यूज़ होते हैं। आज हम उनके बारे में बात करेंगे और कौन-कौन से ऐसे Injection हैं जिन्हें ड्रिप में डालकर, नॉर्मल सलाइन में डालकर या फिर जिसे हम आम भाषा में बोतल कहते हैं उसमें डालकर हम यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं, सबसे पहले इसमें आते हैं एंटीबायोटिक्स। ये एंटीबायोटिक्स का क्या काम होता है? जी ये एंटीबायोटिक्स होते हैं, ये क्या करते हैं, बैक्टीरिया को किल करने में हेल्प करते हैं। जो हमें किस में हेल्प करते हैं, हमारे किसी भी टाइप का इन्फेक्शन है उसे ट्रीट करने में हमें मदद करते हैं। तो सबसे पहले हम एंटीबायोटिक की बात करें, सबसे पहला एंटीबायोटिक आता है इसमें हमारे पास Ceftriaxone, सेकंड नंबर पे आता है Amikacin, थर्ड नंबर पे आता है Ofloxacin, फोर्थ पे आता है Norfloxacin. ये दोनों सेम से ही सेम ही फैमिली, मतलब सेम ही Injection है, एक तरीके से सेम ही कह सकते हैं। तो हम सबसे पहले Injection के बारे में बात करें जिसका नाम है Ceftriaxone। ये Ceftriaxone Injection क्या होता है, ये हमारे पास 500 mg में भी होता है, 1000 mg में भी अवेलेबल होता है। इसे हम क्या करते हैं, डाइल्यूट कर लेते हैं पहले। डाइल्यूट करने के बाद हम इसे क्या करते हैं, हम एनएस की जो बोतल होती है, एनएस है, नॉर्मल सलाइन है, ये पाउडर फॉर्म में हमारे पास अवेलेबल होता है। तो हम इसे क्या करते हैं, एनएस लिया या स्टरलाइल वाटर होता है, इसमें डाइल्यूट कर लिया। उसके बाद एनएस की चाहे 100 ml अगर पेशेंट को या फिर कोई भी ऐसे 500 ml की चल रही है तो उसमें हम डाल के पेशेंट को बिल्कुल स्लो देते हैं। इसे स्लो देने का मेन रीज़न है कि क्या ये बहुत ज़्यादा पेनफुल होता है और यहाँ पे क्या कर देता है, ये जहाँ पे कैनुला लगा होता है वहाँ पे क्या करता है, इनफिल्ट्रेशन कर देता है उस साइड पे, वहाँ पे रेडनेस हो जाती है और पेशेंट को बहुत ज़्यादा डिस्कम्फर्ट होता है। इसलिए इस मेडिसिन को हमेशा एनएस में ही देना चाहिए, डायरेक्ट देने पे पेशेंट को कंडीशन सीवियर हो सकती है। नेक्स्ट Injection के बारे में हम बात करें तो नेक्स्ट Injection है हमारा Amikacin. Amikacin क्या होता है? Amikacin भी एक टाइप का क्या है, हमारे पास एक एंटीबायोटिक ही है जो हमारे पास अवेलेबल होता है। इसे भी हम डाइल्यूट करके पेशेंट की एनएस में लगाते हैं और पेशेंट की बॉडी में लगा देते हैं। Amikacin भी हमारे पास 500 mg में आता है, 100 1000 mg में आता है। तो हम इसको भी हम हमेशा एनएस में ही देते हैं, नहीं तो ये पेशेंट को ज़्यादा बहुत ज़्यादा डिस्कम्फर्ट महसूस करता है। और जो हम बात करें Norfloxacin, Ofloxacin, इसकी क्या होता है, 100 ml का पाउच आता है। ये पहले जैसे एनएस होता है, जैसे D5 का हमने आपको लास्ट वीडियो में बताया था कि कौन कौन से टाइप के एनएस होते हैं, आप उस वीडियो को भी चेकआउट कर सकते हैं, उसका लिंक मैं यहाँ डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। तो जो Ofloxacin होता है या Norfloxacin होता है, ये क्या करते हैं, ये भी एंटीबायोटिक्स होते हैं जो बैक्टीरिया को किल करने में हेल्प करते हैं। इन्हें डाइल्यूट करने की जरूरत नहीं होती क्योंकि ये 100 ml के पाउच में होते हैं, पहले से डाइल्यूट होते हैं, इसे हम डायरेक्ट पेशेंट को लगा देते हैं स्लो स्लो में। हम नेक्स्ट की बात करें तो हमारे पास अब नेक्स्ट Injection की बात करें तो नेक्स्ट Injection आता है हमारे पास पेन किलर्स। ये जो पेन किलर्स होते हैं हम किस लिए यूज़ करते हैं? पेन किलर्स हम यूज़ करते हैं पेन की कंडीशन में। सबसे मोस्ट कॉमन यूज़ होने वाला Injection कौन सा है? सबसे ज़्यादा यूज़ होता है Diclofenac और यूज़ होता है Tramadol. Diclofenac Tramadol क्या है? ये हमारे पास आते हैं, Diclofenac आता है टू एम एल का आती है हमारे पास, ये वाइल टू एम एल की भी होती है, फोर एम एल की भी वाइल होती है। और Tramadol की बात करें, ये भी हमारे पास टू एम एल की वाइल होती है। इसे हम पेशेंट को हम लगाते हैं, जिसे पेशेंट को लगाने से पेशेंट को काफ़ी जल्दी आराम मिल जाता है। और थर्ड की बात करें Pcm, ये मोस्टली लोगों को नहीं पता होता, लेकिन फिर भी जो Pcm है ये भी हमारे किस में रिलीफ करता है, पेन में। ये भी एक तरीके से पेन किलर काम करता है। हॉस्पिटल में हम इसका यूज़ करते हैं। ये भी जैसे Norfloxacin या फिर हंड्रेड एम एल वाली एन एस होती है ना, वैसे ही ये Pcm का हमारे पास अवेलेबल होता है। ये आपको दुकान पे मिल जाता है चालीस पचास रुपये का या तीस रुपये का या पच्चीस रुपये का, हर ब्रांड के हिसाब से इसका रेट होता है। इसे हम लगा देते हैं और जो हम Pcm है इसका यूज़ करते हैं सिक्स आवर में एक ही बार हम Pcm को लगाते हैं। अब इसके बारे में अभी हम डिटेल से आगे बात करेंगे। ये जो पेन किलर है, ये पेन किलर अपनी मर्जी से या ज़्यादा इस्तेमाल भी नहीं करने चाहिए। ये क्या करते हैं, हमारी किडनी है, लीवर है, उन्हें नुकसान पहुंचाते हैं और ये बॉडी के लिए ज़्यादा अच्छे नहीं होते हैं। तो हम अपनी नेक्स्ट Injection की तरफ बढ़ते हैं जो है एंटीमेटिक्स। एंटीमेटिक्स क्या होते हैं? जो हमारी वोमिटिंग को कंट्रोल करने के लिए दिए जाते हैं। इसमें सबसे पहले दो Injection आते हैं। सबसे पहले की बात करें जो सबसे ज़्यादा चलता है और हर जगह यही यूज़ होता है, उसका नाम है Ondensetron. अगला है Metoclopramide. इसकी Ondensetron की मार्केट में टैबलेट भी अवेलेबल है, लेकिन टैबलेट इतनी जल्दी आराम नहीं देती है जितना Injection आराम देता है। और इसे हम एमसेट के नाम से भी जानते हैं। अगर आप शॉप वालों को या मेडिकल वालों को बोलोगे एमसेट, तो वो आपको Ondensetron का Injection दे देंगे। ये भी ज़्यादा महंगे नहीं आते, इनका भी रेट सम सेम ही रहता है। जैसे इसमें सिप्ला ब्रांड आते हैं, बहुत ज़्यादा ब्रांड है इसमें यूज़ होते हैं। Ondensetron इसलिए यूज़ होते हैं, जैसे मान लीजिए पेशेंट है, पेशेंट को क्या है, वोमिटिंग हो रही है, वोमिटिंग फाइव फोर टाइम्स होगी, five time seven time, patient को वीकनेस होने लगी है, वोमिटिंग रुकी नहीं है, किसी भी इन्फेक्शन की वजह से, किसी भी किसी भी अन्य कारण, बहुत सारे कारण हो सकते हैं, लेकिन सबसे मेन जो कॉमन कारण होता है कि इन्फेक्शन हो गया है, फूड पॉइजनिंग हो गई है, पेशेंट ने कुछ गलत खा लिया है या फिर कुछ भी कारण है। और अगले Injection के बारे में बात करें जिसका नाम है Metoclopramide. Metoclopramide का भी इसलिए यूज़ होता है, लेकिन Metoclopramide है जो सबसे ज़्यादा यूज़ होते हैं किस कंडीशन में, जी ई आर डी। हम, हम जी ई आर डी की बात करें, जी ई आर डी क्या होता है, इसका नाम है गैस्ट्रो इसोफेजियल रिफ्लेक्स डिजीज़। इसमें क्या होता है, जैसे मान लीजिए पेशेंट है, ये हमारे पास ये पेशेंट की पेशेंट है, ये पेशेंट है, मान लीजिए पेशेंट है, ये है पेशेंट है ये, ठीक है जी, ये पेशेंट आ गया हमारे पास ऐसे, ये पेशेंट के हाथ हैं, ये पेशेंट का पेट है। इसमें मान लीजिए पेशेंट ने क्या करा, सबसे पहले क्या करा, पेशेंट ने खाना खाया, ये पेशेंट से खाना खाता हुआ इसोफेगस आता हुआ स्टमक में पहुंच गया। स्टमक में पहुंचने के बाद क्या हुआ, ये जो खाना है फिर दोबारा यहाँ से पहले इधर आया, फिर इधर से फिर दोबारा यहाँ पे माउथ में आने लगा। इसे हम कहते हैं गैस्ट्रोइसोफेजियल रिफ्लक्स डिजीज़। इससे प्रिवेंट करने के लिए पेशेंट को हम क्या देते हैं, Metoclopramide का Injection देते हैं। अब हम नेक्स्ट Injection की तरफ बढ़ते हैं जो सबसे ज़्यादा यूज़ होते हैं, उसका नाम है एंटीपायरेटिक Injection. ये हम वैसे कॉमनली यूज़ नहीं करते हैं। कॉमनली तो क्या यूज़ होता है, जैसे मान लीजिए आम दुकानों पे हम क्या यूज़ करते हैं, Pcm वगैरह का ही यूज़ किया जाता है, Pcm वगैरह का ही यूज़ किया जाता है। Pcm जैसे मान लीजिए कैसे कि हम टैबलेट का यूज़ करते हैं, जैसे Dolo आते हैं 650, ठीक है जी, डिफेन प्लस के नाम से आते हैं, बहुत ज़्यादा कंपनियों के नाम से आते हैं। इसमें क्या होता है, एसिटामिनोफेन कॉम्बिनेशन होता है और प्लस कोई पेन किलर ऐड होता है, आइबुप्रोफेन होता है या फिर कुछ भी होता है। और उसके बाद मेफेनामिक भी एसिड होता है, ये सब यूज़ किए जाते हैं। लेकिन जो ये हमारा Pcm है, इसका मोस्ट कॉमनली यूज़ कहाँ पे किया जाता है, Pcm का मोस्ट कॉमनली यूज़ करते हैं हॉस्पिटल में। इसको हम 6 आवरली देते हैं, मतलब 24 आवर में ओनली 4 ही दे सकते हैं, नहीं तो ये पेशेंट को Pcm की पॉइजनिंग भी हो जाती है। आप में से बहुत लोगों को नहीं पता होगा Pcm पॉइजनिंग क्या होती है। अगर हम पेशेंट को ज़्यादा Pcm दे दें तो उससे Pcm को पॉइजनिंग हो जाती है, फिर उसे ट्रीट करने के लिए अलग ट्रीटमेंट है, वो किसी और वीडियो में आपको बताएंगे। चलिए हम नेक्स्ट Injection की तरफ बढ़ते हैं जिसका नाम है पेंटाप्राजोल और रेंटिडिन। ये दो Injection है। इन इंजेक्शनों का किस लिए यूज़ होता है, गैस्ट्राइटिस कंडीशन में, गैस हो रही है पेशेंट को स्टमक में। पेंटाप्राजोल है, ये हमारे पास टैबलेट में भी आता है, बहुत से लोग इसे डेली यूज़ करते हैं, लेकिन डेली यूज़ नहीं करना चाहिए इन्हें, ठीक है जी। इसमें क्या होता है कि पेंटाप्राजोल कैसे हम यूज़ करते हैं, इसे हम डायरेक्ट भी यूज़ कर सकते हैं। ये 40 mg का Injection होता है। यहाँ पे आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, मैंने यहाँ पे स्क्रीन पे बना रखा है पेंटाप्राजोल को। इसे भी डाइल्यूट करना होता है, डाइल्यूट करके हम पेशेंट को डायरेक्ट आईवी भी दे सकते हैं खाना खाने से आधा घंटा पहले, और जो अगर उसका Iv Fluid या फिर एनएस नॉर्मल सलाइन जो चल रहा है उसमें भी डाल सकते हैं। और नेक्स्ट उसकी बात करें तो नेक्स्ट आता है हमारे पास रेंटिडिन। ये टैबलेट की फॉर्म में भी आता है, इसकी टैबलेट आती है 150 mg। जैसे पेशेंट को गैस बन रही है, स्टमक पेन हो रहा है, जैसे पेशेंट को लगता है कि यहाँ पे हार्ट में कुछ हो रहा है, लेकिन हार्ट में कुछ नहीं, वहाँ पे गैस हो रही होती है, जैसे बिल्कुल मिड एपिगैस्ट्रिक रीजन की तरफ में थोड़ा सा राइट साइड में होता है, तब इस चीज़ का यूज़ किया जाता है। ये सबसे बेस्ट रहता है पेंटोप्राजोल कि ये गैस को, एसिडिटी को बिल्कुल ही ख़त्म कर देता है। अब नेक्स्ट Injection की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट Injection आता है हमारा किस लिए, स्टमक पेन के लिए। स्टमक पेन में मतलब हम सबसे ज़्यादा यूज़ करते हैं दो Injection कॉमनली। मेन सबसे ज़्यादा यूज़ होता है ड्रोटिन। ये ड्रोटिन के नाम से आता है, लेकिन इसका साल्ट होता है ड्रोटाविन हाइड्रोक्लोराइड, ऐसे करके कोई साल्ट होता है। एक होता है हायोसिन। हायोसिन में कैसे, हायोसिन किस लिए यूज़ होता है, हायोसिन का यूज़ होता है कि स्टमक में पेन हो रहा है, इंटेस्टाइन में पेन हो रहा है, या फिर जो ब्लैडर है या लोअर इंटेस्टाइन है वहाँ पे हमें बहुत ज़्यादा पेन हो रहा है, इसलिए हम उसका यूज़ करते हैं। ये किसके नाम से आता है मार्केट में, बस्को पेन के नाम से भी आता है। और इसका वन एम एल में टू एम ट्वेंटी एम जी होता है। ये टू एम एल का भी होता है और फोर टू एम एल का ये वाइल आते हैं। इसे हम वन एम एल ही दे देते हैं, टू एम एल भी दे देते हैं, तो पेशेंट को रिलीफ मिल जाता है। और आई बी एस के बारे में बताएं तो आई बी एस क्या होता है, आई बी एस की फुल फॉर्म होती है इरिटेबल bowel irritable bowel syndrome IBS की फुल फॉर्म होती है। उसके बाद हम बात करें ड्रोटाविन की। ये ड्रोटाविन ड्रोटिन के नाम से आता है। ये किस लिए यूज़ होता है? ये मेंस्ट्रुअल पेन होता है, जैसे बहुत ज़्यादा पेन होता है, उसमें जो पेन होता है अनबिरेबल पेन होता है और वो पेन कंट्रोल नहीं हो पाता, उस चीज़ में हम ड्रोटाविन का Injection लगाते हैं। पेशेंट को किडनी स्टोन है या फिर बाइलरी स्टोन है, जैसे कोई कहते हैं कि हमें पत्थरी का दर्द हो रहा है, Injection लगवाना है पेन के लिए, उससे आराम नहीं मिलता, इतना गंदा बहुत ज़्यादा पेन होता है, तो उसमें ड्रोटिन नाम का Injection होता है जिससे पेशेंट को रिलीफ।
Injection के बारे में बात करते हैं। जो हमारा नेक्स्ट Injection है वो है डायूरेटिक्स। डायूरेटिक्स क्या होता है, डायूरेटिक्स का यूज़ कहाँ होता है और डायूरेटिक्स के अंदर कितने एमएल की वाइल होती है, किन पेशेंट को दिया जाता है, किन पेशेंट को नहीं दिया जाता, उन सब के बारे में जानते हैं। जो डायूरेटिक्स होते हैं ये क्या करते हैं, डाई मतलब डाइल्यूशन, यूरेटिक्स मतलब यूरिन। ये जाके हमारे कहाँ पे एक्ट करते हैं, लूप ऑफ हेनले, डीसीटीपी। ये चीज़ मैं आपको एक अलग सेपरेट वीडियो में बताऊंगा, नहीं तो वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी। ये डायूरेटिक्स क्या करते हैं, जैसे मान लीजिए पेशेंट वाटर कंज्यूम कर रहा है या कुछ भी लिक्विड फ्लूइड ले रहा है, लेकिन क्या है अमाउंट ऑफ यूरिन नहीं बन रहा है, मतलब जितना यूरिन आना चाहिए उतना यूरिन नहीं आ रहा है। कितना यूरिन आना चाहिए कि मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था कि ट्वेंटी फोर आवर्स में कितना यूरिन आता है, सेवन ट्वेंटी एम एल। लेकिन अगर इससे कम आ रहा है या बहुत ही कम आ रहा है, सिर्फ three hundred four hundred M L आ रहा है, तब ये कंडीशन हो जाती है। तो इसमें हमें लेसिक्स का यूज़ करना पड़ता है। या फिर जो पर आवर के हिसाब से लगा के चले, एक आवर में आना चाहिए हमारा कितना, थर्टी एम एल, लेकिन ये थर्टी एम एल से कम होके कितना आ रहा है, five M L, seven M L, ten M L आ रहा है इतना। तो अब हम लेसिक्स का यूज़ करते हैं। लेसिक्स का यूज़ मोस्टली अगर देखा जाए, अगर हम जैसे यूरिन की अगर बात करें तो हम कहाँ पे यूज़ करते हैं लेसिक्स का, आईसीयू वगैरह में इसका इन्फ्यूज़न वगैरह बना के सबसे ज़्यादा यूज़ होता है। बाकी लेसिक्स का टैबलेट नॉर्मल यूज़ होती है, लेकिन इसमें एक चीज़ होती है कि लेसिक्स को ही हम फ्रोसेमाइड के नाम से जानते हैं। और लेसिक्स में क्या है, टू एम एल की, फोर एम एल की वाइल आती है, हम इसे डाइल्यूट करके भी, मतलब एन एस के साथ डाइल्यूट करके भी लगाते हैं और कई बारी हम इसका इन्फ्यूज़न बनाते हैं। ये क्या करती है, जैसे कि मान लीजिए पेशेंट का है किस किन कारणों में, जैसे मान लीजिए रीनल फेलियर हो रहा है, किडनी फेलियर है, किडनी उसकी प्रॉपर वर्क नहीं कर रही है, उस कंडीशन में यूरिन नहीं बन पाता है, तब हम इसका यूज़ करते हैं। और इसमें एक मेन बात है कि आप इसे नाइट टाइम नहीं देते हैं लेसिक्स को। अगर नॉर्मल पेशेंट है, अगर बेड रिडन पेशेंट है तो उसका चलता रहता है, लेकिन नॉर्मल पेशेंट है नाइट टाइम नहीं देते। इसका सबसे बड़ा रीज़न ये है कि नाइट टाइम में इसलिए नहीं देते क्योंकि इससे क्या होता है, नाइट टाइम में जो पेशेंट है अगर हम लेसिक्स दे दिया तो वो क्या करेगा, बार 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 उसे यूरिन जाने की अर्ज होगी, तो वो सारी रात यू बा, अंदर बाहर अंदर बाहर ही करता रहेगा। तो अब हम नेक्स्ट Medicine Injection के बारे में बात करते हैं, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट Injection होता है, जो है हमारा कौन सा, डेरीफाइलिन, हाइड्रोकोर्टिसोन और डेक्सामिथासोन। सबसे पहले आता है डेरीफाइलिन, फिर आता है हाइड्रोकोर्टिसोन, फिर आता है डेक्सामिथासोन। यहाँ पे आप इमेजेस लगाई हुई हैं, आप यहाँ पे इमेजेस भी देख सकते हैं। ये किस प्रॉब्लम में यूज़ किया जाता है, जैसे ब्रीथिंग प्रॉब्लम है, एलर्जी है। हाइड्रोकोर्टिसोन कैसे यूज़ होता है, हाइड्रोकोर्टिसोन मेनली यूज़ होता है कब, जैसे मान लीजिए पेशेंट को अस्थमा की कंडीशन है, या फिर सीवियर ब्रीथिंग प्रॉब्लम हो गया, सडनली शॉक की कंडीशन आ गई है एकदम से, या फिर पेशेंट को एलर्जी हो गई है किसी भी चीज़ से, एनाफिलेक्टिक रिएक्शन हो रही है, तब हाइड्रोकोर्टिसोन का यूज़ करते हैं। डेरीफाइलिन किस में हेल्प करते हैं कि जैसे मान लो पेशेंट को ब्रीथिंग लेने में, सांस लेने में दिक्कत हो रही है, तब हम डेरीफाइलिन का यूज़ करते हैं। डेक्सामेथासोन का भी तभी यूज़ करते हैं अस्थमा कंडीशन में, एलर्जी में। ये क्या है, ये एक स्टीरॉयड है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये यहाँ पे हंड्रेड एम जी का ये हाइड्रोकोर्टिसोन आता है एक, इसको हम डाइल्यूट करके भी लगाते हैं और इसे हम डायरेक्ट भी लगा देते हैं। लेकिन हम क्या करते हैं, इसे बहुत स्लो मतलब डाइल्यूट करके, जैसे fifty M L, twenty M L की सिरिंज है, टेन एम एल की सिरिंज है, ट्वेंटी एम एल की सिरिंज है, तब हम लगाते हैं। इसे हम ज़्यादातर स्टैट में लगाते हैं। मतलब अब मैं इसकी टर्मिनोलॉजी पे भी एक वीडियो बना दूंगा, आप सब कमेंट करके बताना कि आपको वीडियो चाहिए या नहीं चाहिए इस टॉपिक पे। और जो डेक्सामेथासोन है, अब डेक्सामेथासोन के बारे में है कि इसको क्या नाम है, सोडियम फॉस्फेट होता है। इसमें क्या होता है, one twenty M G पर थर्टी एम एल होता है। मतलब एक एम एल में इसमें कितना होता है, एक M L equal to four M G के बराबर होता है।
Injection की बात करते हैं, इसका नाम है Multivitamin Injection। सबसे पहले हम इसके कलर की बात करते हैं। ये कलर होता है इसका येलो कलर। कौन से कलर का Injection होता है, ये हमारे पास होता है येलो कलर का Injection होता है। आपने कई बार देखा होगा कि जब भी डॉक्टर के पास जाते कहते कमजोरी हो रही है, तो डॉक्टर कहते हैं कोई बात नहीं Injection लगा देते। वो क्या करते हैं, एन एस लेते हैं, एन एस में इसका एम्प्यूल तोड़ते हैं और एन एस में इसे डाल के पेशेंट को लगा देते हैं। तो आपने देखा होगा कि उसका कलर हो जाता है बिल्कुल कैसे, पेल येलो कलर का Injection हो, पेल कलर येलो का एन एस नॉर्मल सलाइन हो जाते हैं। इसे मेनली हंड्रेड एम एल में भी यूज़ कर लेते हैं अगर वीकनेस के लिए लगाना, अगर पेशेंट को पहले से ड्रिप चल रही है तो ये फाइव हंड्रेड एम एल की नॉर्मल सलाइन में भी डाल देते हैं। तो अगले हम बात करते हैं कि Multivitamin Injection का किस लिए उपयोग करते हैं। जैसे मान लीजिए वीकनेस हो रही है बॉडी में, डिजीनेस है, चक्कर आ रहे हैं, उस कंडीशन में भी हम इसका उपयोग करते हैं। या फिर कमजोरी हो गई है, पेशेंट काफ़ी टाइम से बीमार चल रहा था, नॉर्मल बीमारी थी, कोई खाना पीना ढंग से नहीं कर रहा था, उस कंडीशन में भी हम इस Multivitamin Injection का यूज़ करते हैं। अगले Injection की बात करें मिथाइल साइलोकोबालामिन, जिसे हम विटामिन बी ट्वेल्व के नाम से भी जानते हैं। जो विटामिन बी ट्वेल्व होता है इसके बारे में बात करते हैं। ये सबसे पहले क्या करता है, इम्पोर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट होता है हमारी बॉडी के लिए। क्या करता है, ब्लड बनाता है, सेल प्रोडक्शन में हेल्प करता है, ब्लड फॉर्मेशन में हेल्प करता है। जो हमारे प्रोटीन है, टिश्यू सिंथेसिस होती है, प्रोटीन में भी बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। जैसे मान लीजिए आप पेशेंट की विटामिन बी ट्वेल्व की कमी हो जाती है, तब इस Injection का डॉक्टर यूज़ करता है। ये ब्राइट रेड कलर का होता है, जैसे कि आप यहाँ वीडियो में देख सकते हैं, यह Injection है ब्राइट रेड कलर का Injection होता है और इसमें से काफ़ी तेज़, जिसे हम कह सकते हैं स्मेल या गंध या कुछ भी आप कह सकते हैं, बहुत तेज़ आती है। और इसे भी हम क्या कहते हैं, एनएस में यूज़ कर लेते हैं। और कई बार डॉक्टर क्या करते हैं, इसे डायरेक्ट ही यूज़ कर देते हैं। इसमें से बहुत सारी मेडिसिन है जो हम आईएम भी यूज़ करते हैं, आईवी भी यूज़ करते हैं, लेकिन जो मोस्टली मेडिसिन होती है वो आईएम या डाइल्यूट करके ही देते हैं, क्योंकि कुछ मेडिसिन ऐसी होती हैं जो पेन करती हैं, इसलिए उसे डाइल्यूट करके ही देने में बेनिफिट होता है। नेक्स्ट मेडिसिन की बात करें हम, इसका नाम है आयरन, जिसे हम किस नाम से जानते हैं, सेप्सिल। ये ब्रांड कंपनी का है, कंपनी के नेम से आता है और जिसे हम आयरन के नाम से जानते हैं। जैसे मान लीजिए पेशेंट की उसमें क्या हो गया, आयरन की कमी हो गई है। आयरन की कमी होगी तो क्या होगा, ब्लड नहीं बनेगा, उसका ब्लड लॉस, ब्लड लॉस तो नहीं होगा, मतलब ब्लड बहुत ज़्यादा कम होगा बॉडी में। तो जो आयरन है ये हमारा किस में हेल्प करता है, आयरन है ये ब्लड बनाने में हेल्प करता है, आयरन की डेफिशिएंसी को दूर करता है और सबके बारे में हमें इम्यूनिटी प्रोवाइड करते हैं। तो हम एक बार और आपको बता देते हैं इनके बारे में कि जो मेन बात है कि हम इसके बारे में बता देते हैं आपको। पेन किलर्स हो गया, एंटीबायोटिक्स, एंटीबायोटिक्स है Ceftriaxone होते हैं, Amikacin होते हैं। ये क्या होता है, हंड्रेड, वन हंड्रेड एम जी भी होता है, फाइव हंड्रेड एम जी भी होता है। इसमें क्या करते हैं डॉक्टर कि जो ये मेडिसिन अगर हम इसे किसी पेशेंट को डायरेक्ट दे देते हैं, मान लीजिए हमने पेशेंट को डायरेक्ट आईवी दे दिया तो पेशेंट को बहुत ज़्यादा पेन होगा। वो आप जैसे ही थोड़ा सा one M L, one M L के आसपास पेशेंट की बॉडी में जाएगा तो पेशेंट को बहुत ज़्यादा पेन होना शुरू हो जाएगा, इसलिए हम इसे उसमें डाइल्यूट करके ही देते हैं। तो गाइज़ आपको ये वीडियो कैसी लगी, अगर अच्छी लगी है तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, लाइक भी कर सकते हैं और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कर सकते हैं। हम ऐसे ही और वीडियो लाते रहेंगे मेडिकल मेडिसिन के बारे में जानकारी की, जिससे आप जानकर अपनी इन्फॉर्मेशन, अपनी नॉलेज को और ज़्यादा इंक्रीज़ कर सकते हैं। Thank you so much guys.